जाएं दोस्तों मैं नवीन सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ आसा करता हूँ आप सब एकदम अच्छे हैं एकदम बहतरीन है एक बार सारे दोस्त सारे मित्र सारे प्यारे बच्चे एक बार बताएंगे आप सब कैसे हैं और आप सब जानते हैं आज से आपकी दिल्ली प प्रिक्षाओं को देखते हुए जैसे कि हम जानते हैं कि MS Word और MS Excel के काफी प्रसंद पुछे जाने लगे हैं और बाकी ऐसा नहीं है चैप्टर्स से प्रसंद नहीं पुछे जाते हैं तो एक सांदार और एक बहतरीन तरीके से हम लोग बड़े आराम से हर एक बच्चा जिसको लगे कि computer एक कठिन विशय है मैं उसको उस तरीके से computer को समझाते हुए चलूँगा उसको लगेगा कि सबसे आसान विशय है और सबस तो ने मेनत की थी हाला कि उसमें बहुत कम वीडियो मेरी दो-तीन वीडियो ही आप आई तो इसी तरह से हम लोग बच्चे मैंने बताया कि लगभग दस चैप्टर हमारे होने हैं ध्यान से सुने मेरी बात को दस चैप्टर हम लोग कर रहे होंगे तोमवार से लेकर के गए मैं आपके सामने पेस कर रहा हूँगा ठीक है लेक पाल वाले बच्चों के लिए विसेश क्लास है और दूसरी मेरी बात सुने आपकी एक बज़े से क्लास है बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि जोग्रफी की क्लास भी एक बज़े से होती है तो मेरे दोस्त क्लास अब आपकी दो बज़े से होया करेगी ठीक है तो मैं आप लोगों को पहले सिलेबस दिखा देता हूँ हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं कंप्यूटर में तो ध्यान से समझना और इसी किरम में आप लोग एक बार स्क्रीन सॉट ले लेंगे हम लोग इसी किरम में कंप्यूटर काम क्या करता है हम कंप्यूटर के बारे में जानेंगे दूसरे चैप्टर में मैं बता रहा हूँगा आपको development of computer कंप्यूटर का विकास किस तरह से हुआ कैसे एक अबेकस मसीन हुआ करती थी कैसे आपका difference engine बना वो analytical engine बना और उसके तरह विकास होते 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 आज के आधुनिक computer यानि सूपर computer और tablet जैसे mini computers पर हम आएंगे तीसरे चैप्टर में मैं आपको hardware बता रहा हूँगा और इस hardware में हम सभी आपकी input और output devices के बारे में पढ़ रहे होंगे जो आपकी input और output devices होंगी या बाकी computer के जितने भी यंत्र होते हैं जो computer से सनलगन होते ह software में सतारे software Windows, MS-DOS आपका Unix, Linux, Genix और आपका जैसे की Apple में इस्तेमाल होने वाला आपका iOS और साथी phone में इस्तेमाल होने वाले Android वर्जन आदी को हम यहां पढ़ रहे होंगे ठीक है computer memory में primary memory, secondary memory यानि कि आपकी RAM, ROM जो आपकी pen drives हैं या HDD hardix drives हैं इनके बारे में हम यहां पढ़ रहे होंगे register memory कैसे memory के बारे में भी हम यहां पढ़ रहे होंगे computer language और number system, computer language यानि कि जैसे मैं आपसे अभी हिंदी में बात कर रहा हूं या आप लोग अंग्रेजी बोलते होंगे तो computer हिंदी और अंग्रेजी को नहीं समझता, computer समझता binary language, machine language, c language, c++, fortron, basic, java language इस तरह की भासाओं को हम पढ़ रहे होंगे आपका किस में computer language में, फिर number system, binary, octal, decimal, आदी numbers को हम यहां पढ़ रहे होंगे और उनका conversion भी सीख रहे होंगे email के बारे में, email से बहुत question इस बार दिली प्लिस में पूछे गए, जैसे कि email में use होने वाले protocols, ठीक है जैसे कि आपका FTP, file transfer protocol या आपके बाकी protocols और email का वेकास हम यहां पढ़ रहे होंगे आठवे में हम computer network के बारे में पढ़ रहे होंगे, computer network में हम लोग hub, जैसे कि आप पढ़ते हैं, land, man, when, local area network, metropolitan area network या wide area network आदी को हम discuss कर रहे होंगे, कैसे एक loop बनता है, क्या modem के साहता से हम जुड़ते हैं, modulation, demodulation क्या होता है कैसे हम अपने एक message को दूसरी जिगह पहुचा पाते हैं, अपने संदेश को internet के बारे में पढ़ रहे होंगे, internet के सभी protocols, internet कैसे काम करता है, और उसकी सुरक्षा आज के time में आप देखोगे internet सुरक्षा, मतलब internet का प्रियोग करते समय, जो बचाब हमको करने हैं, जैसे की virus से हमको बचना है यानि की virus, anti-virus, cyber space war, cyber सुरक्षा क्या होती है, हम यहां पढ़ रहे होंगे फिर आएगा आपका Microsoft Office, MS Office और MS Office को हम लोग इसके जितने भी जरूरी परसंट बन सकते हैं, इसकी सारी जानकारी, shortcut keys जो बहुत महत्पूर्ण आपके लिए साबित होंगी ठीक है, फिर हम Microsoft Excel और उसके formula based question जो बच्चों के सिर के दर्द हैं सिर का दर्द होता है, Microsoft formula जो आपके Excel के formula based question है, हम कैसे हल करेंगे तो बड़े प्यार से कर रहे होंगे, बिलकुल आप लोगों को ये चिंता छोड़ देनी है, होगा क्या, बस जरुरत होगी तो किलास से जुड़े रहने की और proper अपने notes बनाते रहने की, ठीक है, इतनी बात समझ में आईए, थमसब करेंगे syllabus समझ में आया आप लोगों को, बहुत बढ़ी है, किसी भी exam के लिए बच्चे, जहां computer आता है, ये किलास उस exam के लिए एक दम, एक दम रामबान साबित हो रही होगी, और focus हम करके चल रहे है दिल्ली पुलिस पर, दिल्ली पुलिस constable, दिल्ली पुलिस head constable ministerial, और दिल्ली पुलिस AWO, TPO के लिए हम इसको focus करके चल रहे है, साथ ही application में ये class चल रहे है हमारी लेकपाल के लिए, हमारे application में ठीक है, बहुत छोटी class होगी, सौमवार से सुक्रवार तक, बिल्कुल panic होने क्या हो सकता नहीं है, लगभग 40 minute या 45 minute की class करेंगे, जरत होगी कि सबताह के अंत में जो भी मैं आपको कराऊंगा, वो तयार करने का एक वादा आप मुझ से करते हैं, फटाफट से थम सब करके सारे बच्चे बताएंगे, इतनी बात में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है, एक बार बच्चे में सिलेबस बता देता हूँ आपको, दिल्ली पलिस constable की जो समझ सकते हैं, साथ बचे से मैथ की क्लास है, कम्प्यूटर की क्लास आपकी रोज दुपहर एक वज़े से होगी, ठीक है, और रीजनिंग की क्लास राहूल सर्मा सर आपको साथ बचे से साम साथ वज़े से करा रहे होंगे, बहुत जबर्दस तरीके से रीजनिंग पढ़ा तो current affairs की class तो आपकी शुरुवात है दिन की यहां एक बहतर तरीके से आपको अपने दिन की शुरुवात करनी होती है maths head constable ministerial के लिए राहुल सर साथ बजे सुबह इंग्लिस की class देखो इंग्लिस की class विपिन सर आपको दुफैर बारह बजे से करा रहे हैं computer की class यहां भी एक बजे से और reasoning की class साम साथ बजे से राहुल सर्मा सर अब आ जाते हैं बच्चे एडवलुओ एडवलुओ और TPO के लिए दिलिपिलिस की जो किलास होनी है सुबह करंट अफेर्स की class साथ बजे मैथ की class स्क्रिन सॉट लेके रखिए आप अपने टाइम टेबिल का और science की class यहां आपको दरमेंदर सर पढ़ा रहे हैं सुबह आठ बजे से ठीक है विसेश तोर से बचे अभी physics की class आपकी शुरू ही है और जुडे रही है एक अलग तरीके की physics आप इनकी पाएंगे बहुत सांदार तरीके से बहुत इक विज्ञान को यह पढ़ा रहे है computer की class सेम है तीनों में एक बजे का time है reasoning का time तीनों में सेम है math का time तीनों में सेम है बस बात बची किसकी English और physics की ठीक है तो सुरू करें अपनी class को एक बार thumbs up कर दो और लिख दो we are ready we are ready बहुत बढ़िया बहुत सांदार चलो भी शुरू करेंगे शुरू करेंगे बच्चे शुरू करेंगे ध्यान से देख लेना एक बार चलो विवेक पिरसांद सिंग ये application के बच्चे हैं लेकपाल वाले बच्चे हैं बहुत सांदार तो बच्चे में लेकपाल वाले बच्चों से विनर्म निवेदन करता हूँ बहुत थोड़ी सी class होंगी है थोड़ी देर की class होया करेगी तो आप लोगों को यहां अपने यहां तो यहां लेकपाल में कहीं भी computer के परिक्षा आप देंगे कोई भी बच्चा जो मेरे सब्दों को सुन रहा है आपके लिए computer के present कर पाना एक बहुत हलकी सी चीज हो जाएगा ठीक है तो शुरू करेंगे शुरू करते हैं बच्चे किसको computer को सबसे पहली बात आती है हम लोगों के सामने what is the computer, computer है क्या computer दरसल में है क्या तो मेरे सब्दों को बहुत ध्यान से सुनना computer लिखना computer सब्द की उत्पत्ति computer सब्द की उत्पत्ति ग्रीक भासा के सब्द ग्रीक भासा के सब्द compute से हुई है अब बात आती है प्रमुक बात की compute का क्या अर्थ होता है तो यहां लिखेंगे आप लोग compute का अर्थ है compute का अर्थ है गड़ना करना क्या अर्थ है compute का अर्थ है गड़ना करना अर्थात to calculate क्या करना क्या बोला मैंने what is the meaning of computer आप लोग क्या कहेंगे meaning of computer is to calculate गड़ना करना तो किस से बना है compute का अर्थ है गड़ना करना इसलिए note करेंगे इसलिए हम computer को computer को संगणक कहते है क्या बोलते है चाहे वो वायू यान का छेतर हो चाहे वो दूर संचार का छेतर हो हर जगे चाहे वो गेम खेलने के लिए इस्तेमाल हो तो सिर्फ गड़ना क्यों बोल रहे हैं गड़ना हम इसलिए बोलते हैं जब सुरुवाती दिनों में कंप्यूटर का आविसकार किनोंने चाल्स बेवेज ने जब कंप्यूटर बनाने का काम किया था तो उस समय ये गड़ना के लिए बना था उस समय इसको कैलकुलेसंस के लिए बनाया गया था प्रुवात में किस के लिए बनाया गया था, इतनी बात आप लोग नोट कर चुके हैं, आराम से नोट करते रहेंगे, दूसरी बात पर हम लोग आएंगे, दूसरी बत पराएंगे कौन से सब्द से उत्पत्ती हुई है हमारी बोलो सारे बच्चे एक बार कंप्यूट सब्द से उत्पत्ती हुई है और कंप्यूट का क्या आर्थ होता है कंप्यूट का आर्थ होता है गड़ना करना को दिकत नहीं? चलो अगली बात पर आते हैं Computer के जनक Computer के जनक कौन है Computer के जनक Charles Babbage Kutafat से comment section में answer करोगे और अभी recent का पूछा हुआ Queshon है Recent का पूछा हुआ Queshon है और recent का मतलब आपसे मतलब नहीं है RRB NTPC का पूछा हुआ कुछन है कि Charles Babbage किस देश से संबंद रखते थे फटाफट से बताएंगे सारे दोस्त फटाफट से बताएंगे Charles Babbage किस देश से संबंद रखते थे तो इस साइड में फोटो लगा हुआ है Charles Babbage किस देश से संबंद रखते थे England से संबंद रखते थे कहां से England देश के निवासी थे और याद रख लिना ये जो इनके वर्स है 1791 में इनका जनम हुआ है जनम कब हुआ था इनका 1791 में और 1871 में क्या हो गई इनके मरत्यू हो गई थी इन ही को हम बोलते हैं कंप्यूटर कहने का कारण क्या है क्या इन्होंने आज वाला जो ये कंप्यूटर है ये बनाया था नहीं इन्होंने इसको नहीं बनाया था अगर हम बात करेंगे तो इन्होंने फिर बनाया क्या था इन्होंने बनाया था भहिया इन्होंने क्या बनाया था तो लिखना, चार्ल्स बेबेज ने, सी जी भी लिख रहा हूँ है, चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन का आविस्कार किया था। बेबेज ने डिफ्रेंस इंजन का आविस्कार किया था क्या बोलोगे चार्ल्स बेबेज इन्वेंटेड दा डिफ्रेंस इंजन अब ये डिफ्रेंस इंजन दरसल में क्या था तो मैंने बुला कंप्यूटर को हम लोग बोलते थे संगनक तो संगनक जो है वो गड़ना करने के लिए था तो सीधी सी बात है आधार था डिफ्रेंस इंजन तो डिफ्रेंस इंजन क्या करता होगा calculations करता था लिखना difference engine का आविश्कार difference engine का जो invention हुआ ये जो invention इसका हुआ ये invention हुआ आपका 1822 में in 1822 का आविश्कार हुआ 1822 में और क्या विशेस्ता थी क्या ये 2 प्लस 2 करता था 2 प्लस 2 बराबर 4, 4 प्लस 2 बराबर 6 तो ये तो इनसान कर सकता है बड़े आराम से तो ये कैसी calculations के लिए बनाया गया difference engine को याद रख लेना दसमलब के बाद के 20 अंकों तक आप कर पाओगे क्या अप सोचो जैसे मैं संख्या लिख देता हूँ दसमलब के बाद के 20 अंक ये calculation human mind के लिए कर पाना जैसे हम बूल देते हैं ने मुझबानी कर पाना बहुत मस्किल है तो क्या करता था दसमलब के बाद के 20 अंकों की calculation के लिए था अंकों की calculation के लिए गड़ना के लिए था इतनी बात में कोई दिकत क्या काम था दसमलब के बाद के 20 अंकों की दसमलब के बाद के 20 अंकों की गड़ना के लिए चलो बई अगली बात पर आएंगे और कुछ भी बनाया था क्या Charles Bebej के बारे में आप कुछ जानते हैं बच्चे तो आप लिखिए कि कुछ और बनाया था क्या इन्होंने क्या बोलोगे आप कहेंगे भाईया जी इन्होंने बनाया था एक analytical engine लिखना CB ने 1833 में analytical analytical engine बनाना सुरू किया मसीने थी ये बड़ी मसीने जैसे आपके घर में engine होता है ना engine समझते हो चारा काटने के लिए 12 चलाने के लिए जो engine होता है ऐसे आकार के उससे भी बड़े आकार की मसीने थी 1833 में analytical engine बनाया तो ये बाद में बनाया इन्होंने सीधी सी बाद कुछ अपग्रेड किया होगा और जो अपग्रेड इन्होंने किया तो यहां ये पहुँच गए analytical engine में 12 के बाद के 50 अंकों की calculation तक कहां तक पहुँच गए 12 के बाद की 15 अंक के calculation तक कोई दिक्कत computer सभी ने देख रखा है ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसने computer ना देखा हो ये तो हुई बच्चे छोटी बाते computer के विकास की जो पांचवी किलास की बाते हैं computer की full form कितने बच्चे जानते हैं फटा-फट से थमसब करके बताएंगे computer की full form यानि computer एक abbreviated form है या नहीं है थोड़ी बहुत टूटी फूटी भी जानते हूँगे कुछ बच्चे येस करके लिखेंगे जो बच्चे टूटी फूटी full form जानते हैं वो लिखिए येस भाया जी थोड़े बहुत एक दो एक दो letters का जानता हूँ ठीक है येस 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 अरह मूर्खो अब मेरी बात सुनो computer की कहीं भी आपने जो full form पड़ी वो गलत है computer की कोई full form नहीं होती है मैंने भी क्या बताया था आपने दिमाख लगाया थोड़ा सा computer सब्द जो है वो compute सब्द से बना है और compute का आर्थ होता है गड़ना करना ये कहीं भी लिखा होता है C4 calculate, O4 operate, M4 multiplication ये सब अपने दिमाख की धारनाएं है पैदा की हुई computer की कोई full form नहीं होती क्या लिखेंगे? तो आप समझे computer is not a abbreviated form computer कोई संचिप्त पद नहीं है जैसे संचिप्त पद हम पढ़ते हैं न BARC, BHABA Atomic Research Center इस तरह है computer कोई abbreviated form नहीं है एक दिमाख का भेहम दूर हुआ जहां कहीं भी गूगल वूगल पे लिखा हुआ है न ये सब human created है computer की कोई full form नहीं होती क्याल बोलोगे? कोई full form नहीं है तो किसी भी परिक्षा में नहीं पूछा जा सकता कि computer में C4 क्या होता है computer में R4 क्या होता है लिख देते हैं नो computer का R4 research है न? तो वो सब गलत है आप लोगों को एक बात याद रख लेनी है computer की कोई भी full form नहीं होती है अब आज़ो अगर मैं definition की बात करता हूँ परिभासा की बात करता हूँ तो computer की परिभासा क्या होगी? note करना यहां से असली chapter सुरू होता है और cushion भी यहीं से बनते हैं लिखना भीया computer एक electronic device है computer is a electronic device computer की भासा अपने आप में हिंदी की भासा भी लगभग अंगरेजी के जैसी ही है computer एक electronic device है computer एक electronic device है जो अब हसते ही रहोगे? हाँ उल्लू ही थे तुम तुम्हें बहुत सारी चीज़े नहीं पता होती है तुम्हें लगता computer की एक फुलफाम होती है वो गलत है का बोला मैंने? computer एक electronic device है जो अंक गड़िती है यानि mathematical जो अंक गड़िती है और अंक गड़िती है और तारकिक गणनाई करता है और तारकिक गणनाई करता है बोलो फटाफट से computer के दो में फंक्शन क्या है? एक एक गड़िती है अंक गड़िती है और एक तारकिक गणनाई अब दिमाग में पिरसन आया भहिया जी अंक गड़िती है और तारकिक गणनाई क्या है? तो क्या बोला मैंने? computer is a is a electronic device computer is a electronic device which तो mathematical and mathematical and mathematical and logical operations mathematical से मतलब हुआ आपका अंक गड़िती है और तारकिक रीजिनिंग में पढ़ते हो ना? तारकिक छमता लॉजिकल ठीक है? लॉजिकल एबिलीटी तो वही है and logical calculations and logical calculations computer is a electronic device which do or which performs which do or which performs mathematical and logical calculations समझो भई इसका क्या मतलब हुआ है? तो भईया जी एक बात समझ में नहीं आई ये अंक गड़िती है और तारकिक गड़नाएं क्या होती है? तो लिखना बच्चे जो ये mathematical calculation है mathematical कौन कौन सी होती है? पिलस माइनस मल्टिपिलिकेशन डिवाइड तो ये तो होगे mathematical expressions logical calculations कौन कौन सी होती है भी आजी? equals to not equals to greater than less than ये सब क्या है? ये सब है logical operations यानि computer पिलस माइनस गुणा भाग equals to not equals to less than और greater than इन सब भी पर कारिय करता है छोटी सी परिभासा दिमाग में आई क्या बुला मैंने? computer एक electronic device है जो अंगडितिये और तारकिक गणनाई करता है जो mathematical और logical expressions को solve करता है कोई दिक्कत यहां तक की बात में अब आ जाते हैं बच्चे वापस दूसरी बात पर अब आजाओ परिक्षा वाली बात पर एक question पूछने जा रहा हूँ मैं आपसे यहां से समझना मैंने बुला computer कर सकता है जवाब देना computer कर सकता है सिर्फ journal question note मत करना इसको computer कर सकता है क्या हल कर सकता है मैं यह पूछना चारह हूँ एक मैंने दिया अंगडितिय के रिया है यानि की mathematical operations एक दिया मैंने logical operations यानि की तारकिक गड़ना है तो मुझे बताओ तीसरा option मैंने दिया one and two और चौथा option मैंने दिया none of the none of the above note बनवाँगा जो बच्चे मुझसे computer पढ़ चुके होंगे वो इस बात को जानते होंगे कि हम रोज कैसे notes बनवाएंगे बोलो फटाफट से शलो क्या हो जाएगा तीन वाले सारे ठीक है एक अभी भी बता रहा है option one भी या नींद से जाग और किलास ले तो mathematical operations और logical operations दोनों कर सकता है परिक्षा में बार बार पूछा जाता है ठीक है अगली बात पर आजाओ दूसरे काम पर आजाओ computer के पर इतनी बात में कोई दिकत दो तरह की चीजों पर काम करता है एक mathematical operations यानि कि पिलस माइनस गुणा भाग और एक आपका logical operations equals to, not equals to, greater than, less than पर computer काम करता है चलो दूसरी बात पर आजाओ computer computer बहुत ध्यान से सुनना computer data को data बोलो या data बोलो दौन सब्द ठीक होते है data को data को information में change करता है data को information में परिवर्तित करता है और ये जो line है ना ये पहले chapter में सबसे ज़्यादे पूछे जाने वाले question यहां से बनते है परिवर्तित करता है क्या करता है data को information में परिवर्तित करता है कौन computer computer क्या कर रहा है जो data है वो data को computer ने किसमें बदल दिया information में बदल दिया भईया जी ये data क्या है ये information क्या है समझना बहुत दियान से data को किसमें बदल दिया information में बदल दिया तो कुछ तो किया होगा न या ऐसे ही हवा हवा में बदल दिया होगा नहीं data को process करता है क्या किया data को process किया और किसमें किसमें बदल दिया information में बदल दिया गुरु जी लेकपाल वाले बच्चे ये class ले ये PDF पढ़ें बड़ा आपकी मर्जी है आपके लिए class एविलेबल है हना तो आप अगर PDF से पढ़कर समझ पाने में सक्षम है तो बिल्कुल PDF पढ़ लीजिए कोई दिक्कत नहीं है ऐसा होगा computer एक ऐसा विसा सुनोगे तो ज़्यादा समझ में आएगा data को process करके किसमें information में बदला जाता है कोई दिक्कत अब समझो ये data क्या है कई बार प्रिक्षाओं में पूछा गया computer में प्रियोग होने वाले raw facts को क्या बोलते हैं raw facts कौन है data है data को मैं क्या बोल सकता हूँ कच्चे तथ्य बोल सकता हूँ कच्चे तथ्य कौन होते हैं ये होता है data information क्या है सूचना सूचना हिंदी में बोलेंगे इसको, लेकिन सुचना को मैं क्या बोलूंगा, ये पक्के तथ्य हैं, कैसे तथ्य हैं, पक्के तथ्य हैं, अब एक practical पर आ जाते हैं, एक practical पर आ जाते हैं, और वो practical क्या है, दिहान से देखना, आप लोगों ने Google इस्तेमाल किया, सभी लोगों ने यहाँ देखना एक बार इसमाँ Google है भी नहीं है देखो समझना एक कच्चे तथ्य और पक्के तथ्य क्या है यह Google है Google पर मैं गया आप लोग भी Google इस्तेमाल करते हैं Google पर मैं गया और मुझको सर्च करना था सरोजनी नाइडू सरोजनी नाइडू अब मैं सरोजनी नाइडू को सही नहीं लिखूँगा मैं लिख रहा हूँ S-R-J-N-I सरोजनी R-N-O-I-D-I-O-U यह कोई स्पेलिंग थोड़ी है मैंने जो अब डाली है क्या S-R-J-N-I-N-O-D-I-N-O-U-U-U यह सरोजनी नाइडू की स्पेलिंग है नहीं जी बेकार तथ्य था एकदम एकदम raw material था लेकिन सर्च में क्या आया सर्च में क्या आया सरोजनी नाइडू आया तब भी मिला क्या हमको पक्का तथ्य मिला तो यह बीच में ऐसा क्या हुआ जिसने हमारे गलत लिखे को भी सही कर दिया तब वो क्या था वो processing हुई एक और वो processor कौन था वो computer का दिमाग था CPU कौन था CPU जिसने समझा यह सर्च करने वाला मूर्ख है यह सर्च करने वाला मूर्ख है सायद यह जानना चाह रहा है इस चीज के बारे में समझे भई मेरी बात को मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ अब आओ अब समझोगे तो जो data है वो कच्चे तथ्य होते हैं arranged नहीं होते हैं यह कच्चे तथ्य हैं इसको process किया process कौन करता है हमेशा कौन करेगा brain of computer CPU क्या करता है process करता है और किसमें बदल देता है उसको सूचना में यानि पक्के तथ्य में बदल देता है पहला person सुनो द्यान से जब तक उत्तर नहीं बताओगे तब तक आगे नहीं बढ़ूँगा computer के लिए computer के लिए input का काम कौन करता है तो data को मैं क्या बोल सकता हूँ input आपने computer को क्या दिया एक data दिया computer ने उसको process किया समझा और आपको क्या दे दिया एक output दे दिया एक output दे दिया तो computer input से output देगा computer कच्चे तथ्य से पक्या तथ्य देगा मैंने अभी बताये नो मैं आपको परिक्षा के परिशन करवाऊंगा कल और कल मैं दिखाऊंगा raw facts से किस तरह परिशन बने हुए और data क्या है कच्चे तथ है और सूचना क्या होती है पक्के तथ है जैसे मैंने computer को दे दिया दस मैंने बोला ऐसा ले लेते हैं जैसे मैंने बोला 24 11 1994 ये क्या है बोलो मैंने computer को एक number दिया input में तो ये क्या है computer क्या समझ पाएगा ये क्या है मैं जानता हूँ ये क्या है लेकिन जब मैं computer को इस चीज़ को process करवाऊंगा तो process में जब सूचना बनेगी वहाँ व्यक्ति का नाम वो data बर्थ भी हो सकती है कोई serial number भी हो सकता है इधर arrange होकर के जब मैं उसको data दूँगा सारा तब बताएगा 24 नॉमबर 1994 में नवीन सर्मा सन ओफ वाचस्पति सर्मा विलेज मसोता तहसील सिकंदराबाद डिश्टिक बुलंद सहर के निवासी की जनमति थी है यह होता है पक्के तथ है बात किलियर आगे बढ़ें आगे बढ़ें बच्चे इतनी बात किलियर है मैं कभी भी आपसे पूछूँगा computer क्या करता है आप कहेंगे भीया data को किसमे परिवर्तित कर देगा answer बताओ computer data को किसमे परिवर्तित कर देता है computer data को किसमे परिवर्तित कर देता है क्या बोलोगे computer data को सूचना में information में परिवर्तित कर देता है आजाओ भी अगली बात पर अब यह कुछ हुआ है लिखना computer द्वारा computer द्वारा data को data को सूचिना में परिवर्थित करना क्या किया इसने change किया data को सूच ना में computer दवारा data को सूच ना में परिवर्थित करना EDP कहलाता है यह पूछा गया था आपसे दिली पुलिस कॉंस्टेबल 2020 में EDP का full form क्या है? ये पूछा गया. तो computer द्वारा data को सूचना में परिवर्थित करना EDP कहलाता है. क्या कहलाता है? EDP कहलाता है. EDP क्या है? ये computer एक electronic device है? ये मैं आपको बता चुका है. तो क्या बोलेंगे? electronic electronic D4 data और P4 processing. EDP का पूरा नाम क्या हुआ? Electronic Data Processing. मार्क करके लिखेंगे, बहुत important है. Electronic Data Processing. EDP कहलाता है. कोई दिक्कत भई, इतनी सी बात में किसी को? इतनी सी बात में किसी भी मेरे दोस्त को कोई दिक्कत? अच्छा, एक चीज फोटो बताओ. इसको मैंने नाम दिया, इसको नाम दिया मैंने N, और इसको मैंने नाम दिया M. मुझे बताओ CPU कौन सा है? M, या फिर N. M या फिर N. पुटाफट से बोले. जल्दी से बताओंगे सारे दोस्त, या तो N या M. अभी बच्चों का नाम आ रहा है. राज पूछ रहें जी, EDP की full form क्या होगी? बटा आपके दिमाग में पिरसन आने से पहले मैं उसका solution दे दूँगा, इस बात के लिए ही मैं जाना जाता हूँ, कि आपके लिए doubt नहीं बचेगा. आपको बस class join करनी है, class को आनन्द से करना, बाकी पूछना, पाचना, आपने लिखा लेट, उससे पहले मैं बता चुका हूँ. चलो भे, बोलो. बहुत बढ़िया, दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल के लिए GS की classes अभी नहीं चलेंगी, तीन बजे आपका practice set होता है, जैसे UP पुलिस के लिए हमने पहले practice set चलाया था, अभी सिर्फ आप तीन बजे होने वाला GS का practice set यूट्यूब पर होता है, मैं ही कराता हूँ, आप उसक इसको बोलते हैं हम cabinet, ये CPU नहीं है, CPU हमारा होता है, कौन सा CPU होता है हमारा यहां, भाट समझ रहे हैं, दरसल हम भुझे डिबा रखा रहता हैं उसको CPU समझे लेते हैं, और हम बोलते ही हैं कि वह CPU है, वह CPU नहीं है, CPU तो भहिया एक processor होता है, ठीक है, ये क्या है, ये cabinet है, य अब आजओ तो जो input था input था वो किसमें change कर लिया था हमने output में और input से जब output हुआ तो process हुआ तो process हुआ और process किसके द्वारा किया गया TPU के द्वारा लिखना ये process ये process जो किरिया विधिये हुई है ये process CPU द्वारा किया जाता है किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है CPU के द्वारा किया जाता है समझना बच्चे मेरी बात को तो CPU यहां देखो दिहां से CPU कौन है CPU ये है कौन कर रहा है इस पिर किरिया को CPU करता है CPU प्रोसेस करता है तो CPU के नोट करना CPU के तीन भाग होते हैं अकेला CPU नहीं हर भाग का अलग अलग काम है तीन भाग होते है कितने भाग होते हैं CPU के कितने भाग होते हैं CPU के बोलेंगे तीन भाग होते हैं और वो तीन भाग कौन कौन से हैं नमबर वन, ALU Arithmetic Logic Unit दूसरा होगा Control Unit नमबर टू इज Control Unit, CU and another one जब थर्ड पार्ट इज PU हो गया आपका थर्ड वन इज Memory Unit क्या बोलेंगे इसको Memory Unit और Memory Unit को हम लोग क्या बोलते हैं इसको Storage Unit भी कहते हैं Storage Unit भी हम इसको कहते हैं पहले सुनिए मेरी बात को ध्यान से जो ये CPU है CPU के कितने पार्ट होते हैं Comment section फटाफट से बताएंगे मैंने बहला CPU के तीन पार्ट होते हैं किसके? CPU के तो ये CPU क्या है? CPU के लिए बच्चे कहीं side में लिखना CPU को Processor CPU को Processor Microprocessor Microprocessor चीक है? Microprochip Microprochip Processor Microprocessor Microprochip क्या बोलते हैं? Microprochip आदी कहते हैं आदी भी कहते हैं इसके अन्य नाम है कहीं भी computer में मैं आपको नाम लूँगा Processor तो आप क्या कहेंगे? भीया जी CPU को ही Processor Microprocessor या Microprochip के नाम से जाना जाता है दिखता कैसा है? मैंने आपको बताया था M आकिरती M आकिरती CPU है वो दिक्कत इतनी बात में अब हम को समझना है CPU ALU CU और Memory Unit इनके क्या काम है? इनके क्या काम है? समझना वई पहले आजाओ CPU जो CPU है मैंने बताया एक चिप हो गई और CPU में क्या कौन-कौन से तीन पार्ट मैंने बताये एक हो गया ALU Arithmetic Logic Unit एक हो गया आपका Control Unit और एक हो गया आपका Memory Unit जिसको मैंने अभी Storage Unit भी कहा MU भी बोल सकते हैं ये किसके पार्ट हैं तीनो? ये तीनो पार्ट हैं आपके CPU के हैं किसके पार्ट है तीनो? CPU के पार्ट हैं बहुत बढ़िया बहुत अच्छा कमेंट लिखा है DV Gamer ने कंप्यूटर में जो भी होता है जो भी processing होती है वो CPU के अंदर होती है बहुत बढ़िया बच्चे आविसकारक मैं सब के बताऊंगा आप लोगों को घबराना नहीं है यहां देखो द्यान से अभी हम समझ रहे हैं CPU का पूरा नाम क्या होगा CPU का पूरा नाम क्या होगा तो आप बोलोगे Central नोट करो Central Processing Unit Central Processing Unit ALU Arithmetic अभी हमको नके function सीखने हैं सभी के फुल फॉर्म आप नोट करते चलिए Arithmetic Logic Unit CU4 Control Unit Control Unit और Memory Unit को मैंने आपको भी बताई ही दिया कि Memory Unit को क्या बोलते हैं हम लोग Storage Unit भी कहते हैं आजाओ बई CPU को याद रख लेना इसी को ही computer का मस्तिस्क इसको ही हम लोग computer का मस्तिस्क यानि कि brain मस्तिस्क brain रिद है heart दिमाग आदी कहते हैं प्रोसेस करने का काम यही कर रहा है आपके आपके सरीर में कौन प्रोसेस करता है सब कुछ मस्तिस्क हमारा सब कुछ mind कंट्रोल करता है ठीक है arithmetic logic unit क्या करेगा समझो भई अब arithmetic logic unit क्या करेगा जो part है CPU का लिखना यह है गड़ितिये किरियाएं गड़ितिये और तार्किक अभी समझा है था मैंने तार्किक किरियाएं करता है अभी तक तो बच्चे हम जानते थे भाईया जी आप तो बता रहे थे कि गड़ितिये और तार्किक किरियाएं computer करता है तो बच्चे जब हमने computer को शुरू किया तो computer करता था अब हम गेहन तरीके से एकदम deep में जाकर के ये जान पाए कि ये काम computer का कौन सा part करता है ALU और गड़तिय किरिया एक कौन सी plus minus गुणा भाग बहुत कुशन बनता है computer का वह कौन सा भाग है जो mathematical operations को solve करता है या गड़तिय किरियाओं को हल करता है या आपका तार की गणनाओं को हल करता है क्या answer आएगा बो क्या answer आएगा सब की PDF मिलेगी बच्चे हर class की PDF मिलेगी application में आपको PDF मिल जाएगी आप जाएंगे न वहाँ दिल्ली पुलिस constable वाले या आपका AWO वाले या head constable ministerial वाले section में आप जाओगे application में जिन बच्चों ने application को डाउनलोड नहीं किया है डाउनलोड कर लो आप लोगों को इसकी PDF मिलेगी ठीक है यह गड़तियाओं और तारकिक किरियाओं करता है ठीक है control कौन करता है? ALU अब बात आई CU की control unit क्या करेगी? अब मैंने बला था input से output बन process हुआ तो उसके मद्ध जो भी जो भी किरियाओं हुई input से output के मद्ध signal गया, signal आया तो लिखो control unit यह input से output के मद्ध input से output के मद्ध signals को नियंतरित करता है नियंतरित करता है और मैंने बहुत थोड़ी सी चीज़े आपको बताईयें वच्चे और आप कल देखोगे कि कितने सारे अब कितने सारे परसन आप इन थोड़ी चीजों की वज़़े से बना पाओगे Memory Unit क्या काम करती है यह है Input से जब Output प्राप्त होता है OP मतलब Output Output प्राप्त होता है तो अब Output आया तो उसको Save करके कैसे रखेगा Computer Computer को कैसे याद रखेगा तो उसके लिए Storage होनी जरूरी है जैसे कि आपके Phone में Memory Card होता है या Inbuilt Memory होती है इसी तरह Computer में होती है Memory Unit मैं आपको आगे बताऊँगा External, Internal, Ram, Roam क्या होती है इसब तो Input से जब Output प्राप्त होता है तो उसके उसके भंडारन के लिए भंडारन मतलब Storage भंडारन अर्थात Storage के लिए भंडारन का काम भंडारन का काम करती है कोई दिक्कत बहिए इस बात में क्या करेगी Input से जब Output प्राप्त होता है तो उसके भंडारन का काम करती है यहां तक कोई दिक्कत? बोलेंगे सारे प्यारे दोस्त, यहां तक की बात में कोई दिक्कत? हाँ, फिरी क्लास चलेगी एकदम अरे वाँ, इस्टडी बहुत अच्छा लिख रहे हैं चलो बई कोई दिक्कत, नो सर, नो सर, नो सर, बहुत बढ़िया हर किसी के बारे में जाना, भी रैम रोम यार मेमोरी में हम लोग पढ़ेंगे अब आप एक लाश्ट चीज समझ लो इस चैप्टर की और यह बेसिक था कल आपको इसके कुश्चन में आपको कराने वाला हूँ बच्चे और लगबग 25 से 30 कुश्चन आप लोगों के लिए होंगे एक भी पिरसन मिस नहीं होना चाहिए और जो जरूरी बाते होंगी कल मैं वहां भी आपके साथ डिसकस कर रहा हूँगा अब आजओ एक बार डेटा पर डेटा क्या था इन्पुट या आउट्पुट फटाफट से बताए डेटा क्या है कंप्यूटर की भासा में डेटा का क्या अर्थ है इन्पुट या आउट्पुट बोलेंगे फटाफट से इन्पुट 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 बहुत गजब चलो भी तो अगर बात करते हैं हम डेटा की जो इन्पुट है डेटा दो पिरकार का होता है आप अपने phone में typing करते हैं रात को रात को typing करते हो तो समझते हो ना, रात की typing से मतलब दिन में भी typing करते हैं हम लोग अभी भी आप लोग लिख रहे हैं यहाँ, chat box में comments में, कम ध्यानदी अगर comments पर ठीक है, data दो पिरकार का होता है जो वो input है जो raw facts जिसको मैंने बताया जिसको मैंने एविवस्थित आंकडे बताया जो input मैंने आपको बताया जिसको हमने process किया था जिसको हमने process करके output को प्राप्त किया था वो दो पिरकार का होता है एक numeric data क्या होता है numeric data होता है जिसको हम क्या बोलते हैं sorry क्या बोलते हैं संख्यात्मक डाटा जिसको हम बोलते हैं and another one is alpha numeric data जो आप typing कर रहे हो न अपने जो आप लोग typing कर रहे हैं अपने इस keyboard पर इसमें देखो क्या क्या बना हुआ है फटापट से बताओ आपके इस पर क्या क्या बना हुआ है alpha numeric data आपके comment section से ही समझते हैं यह क्या होता है गैर संख्यात्मक गैर संख्यात्मक मतलब जिसमें गैर कौन होता दुस्मन दुस्मन कौन संख्या का दुस्मन जिसमें संख्या नहीं आनी चाहिए गैर संख्यात्मक डाटा तो मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ अभी तब कुछ है आपके तो संख्यातमर कौन-कौन से है जीरो से नौतक की संख्याएं होती है नौतक की जो संख्याएं है उनको क्या बोलेंगे हम Numeric Data बोलेंगे और Alpha Numeric Data क्या होगा जो नमबर के अलावा होगा बड़े A से बड़े Z तक इसमॉल A से इसमॉल Z तक भीया जी स्टार भी तो होता है एड़ दा रेट भी तो होता है हैज भी तो होता है कॉमा भी तो होता है है ना सेमी कॉलन भी तो होता है नमबर के अलावा जो कुछ है वो सब है alpha numeric फिरसन पूछा गया आपसे answer बताना पिरसन बताना computer की भासा में data सब्डावली में add the rate किस पिरकार का data है संख्यात्मक या गैर संख्यात्मक बोलेंगे सारे दोस्त संख्यात्मक है या गैर संख्यात्मक है क्या answer होगा सबी बच्चों के comment section यार सामने वाला अगर सामने वाला अगर वैसे पता नहीं चलता सामने वाले का भी पता चली उदर से भी आगी तुम रो रही हो तो मैं भी रो रहा हूं वह इमोजी तो भेज नहीं है बस पता किसको चल रही है अगर वीडियो कॉल कर देते तो थोड़ थोड़ा से पानी मार लो आंख पर तो फिर भी दिख जाएंग जो कुछ भी होता है तो बच्चे मैं उमीद करूँगा ये जो डेटा है ये जो डेटा है जैसे मैंने सरोजनी नाइडू लिख दिया उल्टा सीधा इस डेटा को ये जो डेटा था इस डेटा को प्रोसेस करने का काम सारा हमने सीखा प्रोसेस बोलू या मैन्यूपलेट ब सूचना हमको दे दी और सूचना क्या होता है आपका विवस्थित आंकडे होते हैं ठीक है तो कल मैं इसके कोश्चन लेकर क्या हूंगा कितने संभब एक प्रसंद नहीं बनता बहुत सारे प्रसंद अब्मीद करूंगा आप लोग उन प्रसंदों के जवाब देंगे फिर हम आगे बढ़ेंगे अपना किस पर कंप्यूटर का विकास कैसे हुआ कंप्यूटर की पीडियां उनमें सॉफ्ट्वेर हाडवेर वेक्यूम ट्यूब से लेकर के वेरी लार्ज स्केल इंटिग्रेशन और आज के वरतमान रोबोट तक का मैं आपको पढ़ा रहा हूंगा सेक की चीजे हम बहुत अच्छे से आगे चलते रहेंगे और एक नारा सुनना चाहूँगा आप लोग के साथ में दिल्ली पुलिस फटय कि इस मुहिं तक अंतिम दिन तक जब तक दिल्ली पुलिस का पेपर आपका नहीं हो जाता है तब तक डटे रहेंगे और एक सांदार महन हम और आप मिलकर के करते रहेंगे तो बच्चे पढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें जैहिन जैभारत भारत माता की जै